ओम शांती छे दो दो हजार तेईस की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम ब्राम्वन अभी बहुत उची यात्रा पर जा रहे हो इसलिए तुम्हें डबल इंजन मिली है दो बेहद के बाप हैं तो दो मा भी है प्रश्न संगम युक पर कौन सा टाइटल तुम बच्चे अपने उपर नहीं रखवा सकते उत्तर His holiness वह हर holiness का टाइटल तुम भी के अपने पर नहीं रखवा सकते या लिख सकते क्योंकि तुम्हारी आत्मा भल पवित्र बन रही है लेकिन शरीर तो तमों प्रधान तत्तों से बने हुए है यह बड़ाई अभी तुम्हें नहीं लेनी है तुम अभी पुरुशार्थी हो गीत यह कहानी है दीवे और तूफान की ओम शांती बेहद का बाप बच्चों को बैट समझाते हैं यह तो बच्चे समझ गए हैं कि बेहद के दो बाप है तो मा भी जरूर दो होंगी एक जगदंबा दूसरी यह ब्रह्मा भी माता ठहरी दोनों बैट समझाते हैं तो तुमको जैसे डबल इंजन मिल गई पहाडी पर जब गाड़ी जाती है तो डबल इंजन लगाते हैं न अब तुम ब्राभण भी उची यात्रा पर जा रहे हो तुम जानते हो अभी घोर अनधियारा है जब अन्त का समय आता है तो बहुत हाहाकार होता है दुनिया बदलती है तो ऐसे होता है जब राजाई बदली होती है तो भी लड़ाई मारा मारी होती है बच्चे जानते हैं कि अब नई राजदानी स्थापन हो रही है घोर अधियारे से फिर घोर सोजरा हो रहा है तुम इस सारे चक्र की हिस्ट्री जोगरफी को जानते हो तो तुमको फिर औरों को भी समझाना है बहुत माताएं अत्वा बच्चियां हैं जो स्कूल में पढ़ाती हैं वह भी बच्चों को बैट अगर बेहद की हिस्ट्री जोगरफी समझाएं तो इसमें कोई गवर्मेंट नाराज नहीं होगी उन्हों के बड़ों को भी समझाना चाहिए तो और ही खुश होंगे उन्हों को समझाना चाहिए कि जब तक इस बेहद की History Geography को नहीं समझा है तब तक बच्चों का कल्यान नहीं हो सकता दुनिया में जैजैकार नहीं हो सकती बच्चों को सर्विस करने का इशारा दिया जाता है तीचर है तो अपने कॉलेज में अगर यह वर्ल्ड की History Geography बैट समझाए तो बच्चे त्रिकाल दर्शी बन सकते हैं और त्रिकाल दर्शी बनने से चक्रवर्ती भी बन सकते हैं जैसे बाप ने तुमको त्रिकाल दर्शी स्वदर्शन चक्रधारी बनाया है तो तुमको फिर औरों को आप समान बनाना है औरों को समझाना है कि अब यह पुरानी दुनिया बदल रही है तमोप्रधान दुनिया बदल सतोप्रधान बन रही है सतोप्रधान बनाने वाला एक ही परमपिता परमात्मा है जो सहज, राजयोग और सुदर्शन चक्र का ग्यान देते हैं चक्र को समझाया, चक्र को समझाना तो बड़ा सहज है अगर यह चक्र सामने रखा जाए तो भी मनुष्य आकर समझ सके कि सत्योग में कौन-कौन राज्य करते थे फिर दुआपर से कैसे अनेक धर्मों की ब्रद्धी होती है ऐसा अच्छी रीती समझाया जाए तो बुद्धी के कपाट जरूर खुलेंगे यह चक्र सामने रख तुम अच्छी रीती समझा सकते हो टॉपिक भी रख सकते हो आओ तो हम तुमको त्रिकाल दर्शी बनने का रास्ता बताएं जिससे तुम राजाओं का राजा बन सकते हो तुम ब्रामण ही इस चक्र को जानते हो तब तो चक्रवर्ती राजा बनते हो परन्तु बनेंगे वह जो इस चक्र को बुद्धी में फिराते रहेंगे बाप तो हैं ही ज्यान का सागर वह बैठ बच्चों को स्रष्टी के आदी मद्य अंत का ज्यान सुनाते हैं और मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते ईश्वर सर्वव्यापी कहने से ज्यान की बात ही नहीं उठती ईश्वर को जानने का भी कोई पुरुशार्थ नहीं कर सकते हैं फिर तो भक्ती भी चलना सके परन्तु जो कुछ कहते हैं वह कुछ समझते नहीं कच्चे समझा भी नहीं सकेंगे कच्चे समझा भी नहीं सकेंगे कि सर्वव्यापी कैसे नहीं है कोई एक ने कह दिया बस सभी ने मान लिया जैसे कोई ने आदी देव को महावीर कहा तो वह नाम चला दिया जिसने जो नाम बेसमजी से रखा वह चला आता है अब बाब बैट समझाते हैं कि तुम मनश्य होकर ड्रामा के रचायता और रचना को नहीं जानते हो देवताओं की पूजा करते हो परन्तु उन्हों की बायोग्राफी को नहीं जानते हो तो इसको ब्लाइंड फेद कहा जाता है इतने देवी देवता राज्य करके गए हैं तो जरूर वह समझधार थे तब तो पूज्य बने अब तुम ब्रम्ह मुखवन्शावली ये ज्ञान सुनकर समझधार बनते हो बाकी तो सारी दुनिया को रावड ने जेल में डाल रखा है यह है रावड का जेल जिसमें सभी शोकवाटिका में पड़े हैं कॉन्फरेंस करते रहते हैं कि शान्ती कैसे हो तो जरूर अशान्ती दुख है गोयास अभी शोकवाटिका में बैठे हैं अभी शोकवाटिका से अशोकवाटिका में कोई फट से नहीं जाता है इस समय कोई भी शान्ती वस्थ की वाटिका में नहीं है अशोकवाटिका कहेंगे सत्युक को यह तो संगम युग है तुमको कोई संपूर्ण पवित्र कहना सके His Holiness कोई बीके अपने को कहला नहीं सकते वह लिखवा नहीं सकते His Holiness वह हर Holiness सत्युग में होते है कल युग में कहां से आए भलात्मा यहां पवित्र बनती है परंतु शरीर भी तो पवित्र चाहिए तब His Holiness कह सकते है इसलिए बड़ाई लेनी नहीं चाहिए अभी तुम पुरुशार्थी हो बाप कहते हैं श्री श्री वह His Holiness सन्यासियों को भी नहीं कह सकते भलात्मा पवित्र बनती है परंतु शरीर पवित्र कहा है तो अधूरे हुए न इस पतित दुनिया में His वहर Holiness कोई हो नहीं सकता वह समझते हैं आत्मा परमात्मा सदैफ शुद्ध है परंतु शरीर भी शुद्ध चाहिए हाँ लक्षमी नारायन को कह सकते हो क्योंकि वहाँ शरीर भी सतो प्रधान तत्वों से बनते हैं यहाँ तत्व भी तम्मो प्रधान है इस समय किसी को भी संपूर्ण पावन नहीं कहेंगे ऐसे पवित्र तो छोटे बच्चे भी होते हैं देवताएं संपूर्ण निर्वेकारी थे तो बाब बैट समझाते हैं तुम कितने समस्दार बन रहे हो तुमको चकर का भी पूरा-पूरा ज्यान है परमपिता परमात्मा जो इस चैतन्य ज़ाड का बीज है उनको सारे जड़ की नौलेज है वही तुमको नौलेज सुना रहे है इस रश्टी चकर के ज्यान पर तुम कोई को भी प्रभावित कर सकते हो समझाना चाहिए तुम परमधाम से आकर यहां चोला धारण कर एक्ट कर रहे हो अभी अंत में सभी को वापस जाना है फिर आकर अपना पाड बजाना है यहां अभी जो पुरुशार्थ करेगा वह ऐसे ही राजे रजवाडे वधनवान के पास जन्म लेगा सभी नमबर वार पद पाते हैं नमबर वार ट्रांसफर होते जाएंगे यह भी दिखाया हुआ है जहां जीत वहां जन्म अभी इन बातों को उठाया नहीं जाता है आगे चल कर रोशनी मिलती जाएगी इतना तो है अभी जो शरीर छोड़ते हैं उनको जरूर अच्छे घर में जन्म मिलेगा जो बच्चे जास्ती पुरुशार्थ करते हैं उनको खुशी भी जास्ती चड़ती है जो सर्विस में तत पर रहते हैं उन्हों को नशा रहता है तुम्हारे सिवाय तो सब अंधिकार में हैं गंगा इस नान आदी करने से तो कोई के पाप नहीं धुल सकते हैं योग अगनी से ही पाप भस्म होते हैं इस रावड की जेल से छुड़ाने वाला एक बाप ही है तब तो गाते हैं पतित पावन परन्तु अपने को पाप आत्मा समझते नहीं है बाप कहते हैं कल्प पहले भी इनों का तुम करन्याओं द्वारा ही उद्धार कराया था गीता में भी लिखा हुआ है परन्तु कोई समझते नहीं है तुम समझा सकते हो किस पतित दुनिया में कोई भी पावन नहीं है परन्तु समझाने में भी बड़ी हिम्मत चाहिए तुम जानते हो अब दुनिया बदल रही है तुम अब ईश्वर की संतान बने हो यह ब्राम्हन कुल है सबसे उंच तुमको स्वदर्शन चक्र का ग्यान है फिर जब विश्णु के कुल में जाएंगे तो तुमको यह ग्यान नहीं होगा अभी ग्यान है इसलिए तुम्हारा नाम रखा है स्वदर्शन चक्रधारी इस गोहे बातों को तुम्हारे बिगर कोई नहीं जानते कहने मात्र तो सब कह देते हैं कि ईश्वर की सबसंतान है परन्तु प्रैक्टिकल में तुम अभी बने हूँ अच्छा सभी मीठे मीठे बच्चों को याद प्यार गुड मॉनिंग बाप का फर्ज है बच्चों को याद करना और बच्चों का फर्ज है बाप को याद करना परन्तु बच्चे इतना याद नहीं करते अगर याद करते हैं तो अहो सभाग गया अच्छा मीठे मीठे रोहानी बच्चों को रोहानी बाप की नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 रात्री क्लास आठ चार उननिस सो अड़ सट यह इश्वरिय मिशन चल रही है जो अपने देवी देवता धर्म के होंगे वही आ जाएंगे जैसे उन्हों की मिशन है क्रिश्चन बनाने की जो क्रिश्चन बनते हैं उनको क्रिश्चन डिनायस्टी में सुख मिलता है वेतन अच्छा मिलता है इसलिए क्रिश्चन बहुत हो गए हैं भारतवासी इतना वेतनादी नहीं दे सकते यहां करप्शन बहुत है बीच में रिश्वत ना लें तो नौकरी से ही जवाब बच्चे बाप से पूछते हैं इस हालत में क्या करें कहेंगे युक्ती से काम करो फिर शुब कारे में लगा देना यहां सभी बाप को पुकारते हैं कि आकर हम पतितों को पावन बनाओ लिबरेट करो घर ले जाओ बाप जरूर घर ले जाएंगे न घर जाने लिए ही इतनी भक्ती आदि करते हैं परन्तु जब बाप आए तब ही ले जाए भगवान है ही एक ऐसे नहीं सभी में भगवान आकर बोलते हैं उनका आना ही संगम पर होता है अभी तुम ऐसी ऐसी बाते नहीं मानेंगे आगे मानते थे अभी तुम भक्ती नहीं करते हो तुम कहते हो हम पहले पूजा करते थे अब बाप आया है हमको पूज देवता बनाने लिए सिक्खों को भी तुम समझाओ गायन है न मनुष्य से देवता देवताओं की महिमा है देवताएं रहते ही हैं सत्योग में अभी है कल्योग बाप भी संगम युक पर पुरुशोत्तम बनने की सिक्षा देते हैं देवताओं हैं सभी से उत्तम तब तो इतना पूजते हैं जिसकी पूजा करते हैं वह जरूर कभी थे अभी नहीं हैं समझते हैं यह राजधानी पास्ट हो गई है अभी तुम गुप्त हो कोई जानते थोड़ी हैं कि हम विश्व के मालिक बनने वाले हैं तुम जानते हो हम पढ़कर यह बनते हैं तो पढ़ाई पर पूरा अटेंशन देना है बाप को बहुत प्यार से याद करना है बाबा हमको विश्व का मालिक बनाते हैं तो क्यों नहीं याद करेंगे फिर दैवी गुण भी चाहिए दूसरा रात्री क्लास नौ चार उननिस सो अड़ सट आज कल बहुत करके यही कॉन्फरेंस करते रहते हैं कि विश्व में शान्ती कैसे हो उन्हों को बताना चाहिए देखो सत्यूग में एक ही धर्म एक ही राज्य अदवैत धर्म था दूसरा कोई धर्म ही नहीं जो ताली बजे था ही रामराज्य तब ही विश्व में शान्ती थी तुम चाहते हो विश्व में शान्ती हो वह तो सत्यूग में थी पीछे अनेक धर्व होने से अशान्ती हुई है परन्तु जब तक कोई समझे तब तक मात हमार न पड़ता है आगे चल कर अखबारों में भी पड़ेगा फिर इन सन्यासियों आदी के भी कान खुलेंगे यह तो तुम बच्चों की खातरी है कि हमारी राजधानी इस्थापन हो रही है यही नशा है म्यूजियम का भब का देख बहुत आएंगे अंदर आकर वंडर खाएंगे नई नई चित्रों पर नई नई समझानी सुनिंगे यह तो बच्चों को मालूम है योग है मुक्ती जीवन मुक्ती के लिए सो तो मनश्य मात्र कोई सिखला ना सके यह भी लिखना है सिवाए परमपिता परमात्मा के कोई भी मुक्ती जीवन मुक्ती के लिए योग सिखला नही सकते सर्व का सद्गती दाता है ही एक यह क्लियर लिख देना चाहिए जुभल मनश्य पढ़ें सन्यासी लोग क्या सिखाते होंगे योग योग जो करते हैं वास्तों में योग कोई भी सिखला नहीं सकते महिमा है ही एक की विश्व में शांती स्थापन करना वह मुक्ती जीवन मुक्ती देना बाप का ही काम है ऐसे ऐसे विचार सागर मन्थन कर पॉइंट्स समझनी है ऐसा लिखना चाहिए जो मनश्यों को बात ठीक जच जाए इस दुनिया को तो बदलना ही है यह है मृत्यू लोग नई दुनिया को कहा जाता है अमर लोग अमर लोग में मनुष्य कैसे अमर रहते हैं यह भी वंडर है न वहाँ आयू भी बड़ी रहती है और समय पर आपे ही शरीर बदली कर देते हैं जैसे कपड़ा चेंज किया जाता है यह सभी समझाने की बाते हैं अच्छा, मीठे मीठे रोहानी बच्चों को रोहानी बाप वदादा का याद प्यार गुड़नाइट और नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी माद पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड नाइट और नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते धारणा के लिए मुख्य सार पहला स्रस्टी चक्र के ज्यान से स्वयंभी तरकाल दर्शी और स्वदर्शन चक्रधारी बनना है और दूसरों को भी बनाने की सेवा करनी है दूसरा, संगम पर शोक वाटिका से निकल सुक्ष शान्ती की वाटिका में चलने के लिए पवित्र जरूर बनना है वरदान, ग्यान को रमनीक्ता से सिम्रण कर आगे बढ़ने वाले सदा हरशित खुश नसीब भव यह सिर्फ आत्मा परमात्मा का सूखा ग्यान नहीं है बहुत रमनीक ग्यान है सिर्फ रोज अपना नया नया टाइटल याद रखो मैं आत्मा तो हूँ, लेकिन कौन सी आत्मा हूँ कभी आर्टिस्ट की आत्मा हूँ, कभी विजनिसमैन की आत्मा हूँ ऐसे रमनीक्ता से आगे बढ़ते रहू जैसे बाप भी रमनीक है देखो कभी धोवी बन जाता, तो कभी विश्व करा चायता कभी ओवीडियंट सर्विंट, तो जैसा बाप वैसे बच्चे ऐसे ही इस रमनीक ज्यान का सिमरन कर हरशित रहो तब कहेंगे खुश नसीब स्लोगन सच्चे सेवाधारी वह हैं, जिनकी हर नस अर्थात संकल्प में सेवा के उमंग उत्साह का खून भरा हुआ है अच्छा, ओम शांती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा